हेलो फ्रेंड्स, Masterkirasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने बनाई है aloo की एकदम अलग रेसिपी। तो ऐसे इसमें अलग कुछ नहीं है, बस हमारा तरीका अलग है। मैंने बनाया है आज aloo का पराठा, वो भी एकदम इंस्टेंट वाला, जिसमें ना आपको आटा गूँथना है ना ही आपको aloo को फ्राई करना है। बस फटाफट से बना लेंगे हम aloo के पराठे। तो यहाँ मैंने aloo तीन चार बॉयल कर लिए थे और इसमें डाल दिया मैंने हरी मिर्च, अदरक, प्याज, कटी हुई हरी मिर्च एंड साथ में धनिया पत्ती। और इसके साथ मैंने मसालों में डाल दिया है नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, साथ में डाल दिया है हल्दी पाउडर और इसके साथ हमने यहाँ पे डाल दिया है थोड़ा सा गरम मसाला और आटा ऐड कर दिया है। जितना आपको बनाना है उतना आप आटा ऐड कर लेंगे। और इसके साथ मैंने यहाँ पे डाला है आमचूर पाउडर, काली मिर्च और साथ में डाल दिया है भुना हुआ जीरा एंड चिकन मसाला पाउडर। अब हम इसका एकदम बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से आप कंसिस्टेंसी का ध्यान रखते हुए जिस तरीके से हम तवा पे पराठे बनाते हैं, मीठे पराठे, प्याज के पराठे बनाते हैं, उस तरीके का आपका ये फॉर्म होना चाहिए। बहुत ज़्यादा थिक नहीं, बहुत ज़्यादा पतला बैटर नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से बहुत अच्छे से आपको इसको मिक्स कर लेना है और कोशिश करनी है कि aloo को हमेशा हम ग्रेट करके लें, इसको हाथ से ना तोड़ें, नहीं तो वो फिर गुलटियाँ रह जाती हैं, तो फिर वो अच्छा सा एक फॉर्म नहीं बनता है। तो यहाँ फटाफट से हमने तवा को कर लिया है प्री हीट और इसमें थोड़ा सा लगा दिया ऑयल एंड फटाफट से इक्वली हमने स्प्रेड कर दिया है बैटर को। अब ये बैटर जब थोड़ा सा एक तरफ से सिक जाए, हमको थोड़ा हाई फ्लेम पे इसको पकाना है। हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे एंड then इसको बहुत ही केयरफुली हमें पलट लेना है, क्योंकि ये aloo का है तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, तो इसको आपको थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक पकाना है। तो ये फटाफट से इस तरीके से आप पलटते हुए, अगर आप इस तरीके से तवा से ना पलट पाएँ तो भी कोई टेंशन नहीं है, आप आराम से एक करछी की सहायता से इसको पलटें। और ये हमारे एकदम फटाफट इंस्टेंट वाले
aloo के पराठे तैयार हैं और फटाफट से मॉर्निंग में बनाएं इस रेसिपी को। ये रेसिपी सभी मम्मियों को डेडिकेटेड है जो कि फटाफट से बच्चों के लिए कुछ बनाना चाहती हैं जो कि हेल्दी भी हो और बच्चे बहुत पसंद से भी खा लें। तो ये रेसिपी आपके लिए है। तो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके बच्चों को aloo के पराठे के अलावा कौन से पराठे पसंद है। तो thank you for watching.